नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ने बताया है कि अब वर्चुअल रैली की तारीख में बदलाव किया गया है। अमित शाह की वर्चुअल रैली 9 जून को होने वाली थी, लेकिन अब इस तारीख को बदल दिया गया है। 7 तारीख को, यानी कि 7 जून को अब अमित शाह की वर्चुअल रैली होगी। इस रैली के माध्यम से लोगों तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश अमित शाह की होगी। आपको बता दें कि बिहार में आगामी, आ, कुछ ही महीनों बाद चुनाव होने वाले हैं, इसीलिए बीजेपी अभी से ही चुनावी मोड में है। हालांकि कैंपेनिंग बहुत पहले ही शुरू हो जाती, लेकिन कोरोना के संकट की वजह से लोगों तक नहीं पहुंच पा रही है बीजेपी, जिसके बाद ये प्लानिंग की गई और ये तैयारी किया गया कि डिजिटल रैली की जाएगी। डिजिटल के माध्यम से लोगों तक पहुंचेंगे, अपनी सरकार की उपलब्धियों को, सत्ता के बातों को, सरकार की बातों को जनता तक पहुंचाने की कोशिश अमित शाह की इस बार होगी। और अब जो खबर है उसके मुताबिक इस रैली में बड़ा बदलाव किया गया है, तारीख में बदलाव किया गया है। हालांकि इसके पीछे की अभी वजह साफ नहीं हो पाई है कि 9 तारीख से, अ, सीधे 7 तारीख तक आखिर क्यों कर दिया गया, इसकी जानकारी अभी तक नहीं मिली है, लेकिन ये तारीख में बदलाव किया गया है। इसके साथ ही आपको बता दें कि जैसे ही वर्चुअल रैली का ऐलान हुआ था उसके बाद से ही tejashwi yadav बीजेपी पर हमलावर थे। इसको लेकर उन्होंने तुरंत ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। मीडिया के सामने उन्होंने कई सारे सवाल सरकार से पूछे थे। उनका ये कहना था कि अभी सरकार को चुनाव को नहीं देखना चाहिए था, बल्कि उन्हें ये सोचना चाहिए था कि किस तरीके से डिजिटली लोगों तक मदद पहुंचाई जाए। डिजिटल और वर्चुअल रैली की बात जो कर रहे हैं, ऐसे वक्त में उन्हें उन मजदूरों तक मदद पहुंचाने की बात करनी चाहिए थी और सोचनी चाहिए थी। लेकिन उन्होंने सीधा-सीधा आरोप ये भी लगाया था कि बीजेपी को किसी से कोई मतलब नहीं है, गरीब मरे या उनके पास खाने को ना हो, उन्हें सिर्फ और सिर्फ चुनाव और सत्ता से मतलब है और इसी वजह से वो वर्चुअल रैली कर रहे हैं। हालांकि हो सकता है ये भी एक रीज़न हो, आ, क्योंकि, आ, tejashwi yadav ने 9 तारीख को ही, आ, बताया था कि अगर वो वर्चुअल रैली करेंगे तो हम गरीब अधिकार रैली करेंगे, ये प्रोग्राम करेंगे जिसमें गरीबों से उन्होंने आगे आने की बात कही थी। उन्होंने कहा था कि जितने भी गरीब लोग हैं उस दिन थाली पीटें और सरकार को, आ, बताएं कि जो वर्चुअल रैली आप कर रहे हैं वो ऐसे वक्त में, कोरोना के वक्त में जहां मजदूर गरीब परेशान हैं, वैसे वक्त में ये सही नहीं है। अब देखने वाली बात होगी और ये जानने की कोशिश कि आखिर ये बदलाव क्यों किया गया है। लेकिन जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने ये साफ कहा है कि अमित शाह की रैली अब 9 जून के बजाय 7 जून को होगी। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।